आज मैं सबसे पहले तो इनको बसाई देना चाहता हूँ इन सबने इतने बड़िया तरीके से इन सारी चीजों को कंड़क किया है कहीं पर भी आत्मविश्वास की कमी नजर नहीं आई आपने भी बारीके से अबसुर किया होगा मैं बराबर अबसुर करता था ऐसा सामर्ते यहां बैठे हुए हर एक में होगा जो टीवी पर देखते होंगे उनमें भी होगा और जो नहीं देखते होंगे उनमें भी होगा जीवन में जो सवाल के दाइरे में नहीं है लेकिन मैं जरूर कहना चाहूँगा कि हम सच्पुश में जीवन में आनंद की अनुभूती करनी है तो अपने आपको एक quality विख्सित करने का प्रयास करना चाहिए अगर उस वीधा को हम develop करेंगे तो आप हमेशा आनंदित रहेंगे और वो है गुणों के पुजारी बनना किसी में भी हम गुण देखते हैं quality देखते हैं तो हम उसके पुजारी बनते हैं उससे उसको तो ताकत बिलती हैं हमें ताकत बिलती हैं हमारा स्वभाव बन जाता है कि जहां भी देखें अच्छी चीजों को अफ़जर करें कैसे अच्छा है वो अबज़र करें उसको हम स्विकार करने का प्रयास करें खुद को उसमें ढालने का प्रयास करें इनोवेट करने का प्रयास करें जोडने का प्रयास करें अगर हम इर्शा भाव पनपने देते हैं देखो यार यह तो मेरे से आगे हो गया देखो उसका कुरता तो मेरे से भी ज़्यादा अच्छा है देखे यार ये इसके तो परिवार में इतना अच्छा वातावन है उसको तो कोई तकलीब ही नहीं है अगर यही competition मन में पड़ी रहती है तो हम दीरे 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 बहुत ही अपने आपको छोटा करते जाते हैं हम कभी बड़े नहीं बन सकते हैं हम औरों के सामर्थ को औरों की विशेस्ताओं को औरों की शक्तियों को जानने समझने का सामर्थ विक्सित करेंगे तो उन विशेस्ताओं को अपने में लाने का सामर्त है अपने आप विक्सित होना शुरू हो जाएगा और इसलिए मैं अपनी जिंदगी में सफल होने के लिए आप सबसे आगरह करूंगा कि जीवन में जहां भी मोका मिले जो विशेस है जो अच्छा है जो सामर्तवान है उसके प्रति आपका जुकाव होना चाहिए उसको जानने का समझने का स्विकार करने का बहुती उमदा मन होना चाहिए कभी भी इर्शा का भावनी होगा कभी भी हमारे मन में प्रतिशोद की भावना पैदा नहीं होगी हम एक बड़े आनंद और सुख की जिन्गी जी पाएंगे इसी एक अपेशा के जाथ मैं फिर एक बार आप सब का बहुत बहुत अभिनंदन करता हूं सबी विध्यार्षव का भिनंदन करता हूं और मैं सिख्षा विभाद का भिनंदन करता हूं कि इतना शांदार कारकम आप सब ने योजना की और आप सब जाउजवारों से मुझे मिलने का मुका मिला कुछ लोगों को लगता होगा कि मोधिय परिष्षा की चर्चाच को करते है मैं तो ठीक है टीचर ने बहुत को समझा दिया होगा आपको लाब होता है कि नहीं होता है मुझे मालूम नहीं है मेरा लाब होता है मेरा लाब यह होता है जब मैं आपके बीच में आता हूं तो मैं 50 साल छोटा हो जाता हूँ और मैं अपने आपको आपकी उमर से कुछ सीख करके ग्रोव करने की कोशिश करता हूँ यानि मैं मेरी पीड़ी नहीं बदलती है मैं आपके साथ जूणने के कारान हमेशा आपके मन को समझता हूँ आपके आशा आकांचाओं को समझता हूँ मेरी जिन्दगी को उसमें ढालने की कोशिश करता हूँ और इसलिए ये कारकम मुझे बढ़ाने में काम आ रहा है मेरे सामर्दों को बढ़ाने में काम आ रहा है और इसलिए इसलिए मैं आपके बीच आता हूँ मुझा आठ अपने को ढालने के लिए अपने को घड़ने के लिए खुद को कुछ सिखने के लिए आप सबने समय दिया इसलिए मैं आपका अभारी हूँ बहुत बहुत धन्यवाद चाना वप्दा कहां से हो सब बरेली जिया श्रवास्त असलो जी आश्रवास्त अधर देवां ब्रिज्वासि ने नितल जी एन वी ने नितल पत्मा अंदस्ता लेलता श्रिजन्वर मासर गया भिहार चलिए बहुत आपका अभाद